हे हेलो फ्रेंड्स, तो आ गए मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यह रैंक पुशिंग के एपिसोड नंबर 17 होने वाला है और अभी तक मेरा हीरोइक में 4 स्टार लग चुका है और जल्द ही मैं 5 स्टार भी लगा लूँगा। लेकिन अभी जो आपको मैं गेम प्ले दिखाऊंगा अपना, वो मेरा 3 स्टार का गेम प्ले है। मैं बुइया इतना ज़्यादा करता हूँ यार कि वीडियो बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो धीरे धीरे करके मैं डालता हूँ। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यह रहा आज का पहला मैच। इसमें मेरे अभी तक एक ही किल हुआ था यार, और मेरे को छोड़कर अभी 2 ही बंदे और बच रहे थे। अब मैं दोनों को उड़ा देता फिर भी मेरे को पूरा प्लस नहीं मिलता, ये तो बात मेरे को पता लग गया था, क्योंकि 3 किल के साथ आजकल पूरा प्लस नहीं मिलता है। उधर एक बंदा जो है ड्रॉप मंगाया हुआ था, तो मैंने विस्कोप करके देखा तो रेड डॉट आया, तो फिर फायर करने स्टार्ट कर दिया और फिर उसने भी मेरे को डैमेज कर दिया था, तो मैंने क्रोनो जला के उसको उड़ा दिया। अब यहाँ पर लास्ट वाला बंदा और बच रहा था, उसका लोकेशन मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता था कि वो कहाँ पर है करके। लेकिन एक बात तो मेरे को पता चल गया था कि वो बंदा जहाँ भी होगा वो ऊपर में ही होगा, क्योंकि नीचे की तरफ पूरा ओपन में जोन बना था, मतलब ओपन में तो नीचे की तरफ पूरा ओपन एरिया था और इधर मेरे को वो कहीं पर भी नहीं दिख रहा था। तो मेरे को लग रहा था कि वो बंदा ऊपर ही होगा करके। तभी मेरे को उधर वो बंदा दिख जाता है। अच्छा हुआ मैंने वाल लगा लिया और नीचे जो है बैठ भी गया। अगर मैं शायद खड़ा ही रहता तो वो मेरे को हेड आसानी से लगा सकता था, या फिर उसका फायर जो किया ना वो गोली मेरे को आसानी से हेड लग सकता था, इसलिए मैं बैठ गया, तब बच गया और मेरे को डैमेज जो है वो नहीं लगा। अब इधर मैं ऊपर की ओर वाल लगा लगा के आगे की ओर बढ़ना स्टार्ट कर रहा था, लेकिन वो बंदा शायद चाहता तो मेरे को जोन में आने, मैं उसके जगह पे अगर होता ना तो नीचे वाले बंदे को मैं अपने आप को मतलब कभी भी जोन में आने देता ही नहीं, नेट करता या फिर फायर कर करके उसको इतना ज़्यादा परेशान कर देता कि वो बंदा जोन में ही आ नहीं पाता। और इधर मेरे को, मैं सोच रहा था मेरे को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा जोन में आने के लिए, लेकिन मेरे को कोई सा भी दिक्कत नहीं हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मैं आराम से जोन में आ ही गया। और वो बंदा शायद डर गया था मेरे से, क्योंकि वो बंदा इधर से भाग गया था और मैं वाल लगा लगा के उस पर रस तो नहीं कर रहा था, लेकिन उसने शायद ऐसा सोच लिया कि मैं उस पर रस करने आ रहा हूँ, लेकिन मैं उस पर रस करने नहीं आ रहा था, मैं खुद जोन में आ रहा था। तो इधर वो बंदा था, मैंने नेट ट्राई किया 2, लेकिन वो एक जगह पे टिकता ही नहीं था, तो उसको एक भी मेरा नेट नहीं लगा। यहाँ पर वो बंदा आ गया था, तो इसको मैंने MP40 से थोड़ा सा डैमेज दे दिया और इसको एक हेड भी लगा दिया था। तो मैंने अपना हील जो है पूरा कंप्लीट कर लिया। इतने में वो बंदा भी हील हो गया था शायद तक। तो यहाँ पर वो बंदा शॉर्ट गन लेके आ जाता है, तो यहाँ पर मेरा मिस फायर हो जाता है, लेकिन मैंने आराम से उसको किल कर दिया। लास्ट में एक ही हेड लगा उसको, लेकिन वही हेड शॉट के साथ किल आ गया है मेरा। और इसमें मेरे को 3 किल के साथ बुइया मिल चुका था। मेरे को पहले से पता था इसमें मेरे को पूरा प्लस मिलने वाला है नहीं, लेकिन मेरा डेली मिशन था इसलिए मेरे को ज़्यादा प्लस मिल गया। तब भी मेरे को बैटल स्कोर 16 ही प्लस मिला, जबकि 20 प्लस मिलना था, मतलब 4 कम प्लस मिले। चलो ठीक है, उतना चलता है।
और अगर बात करें हम इस वाले मैच की, तो इसमें मेरा किल अभी तक 2 ही था और मेरे को छोड़कर अभी 6 बंदे और बच रहे थे। एक बंदा तो मेरे सामने ही था, शायद वो सीमेंट हाउस में तो नहीं था, उधर था, मेरे को रेड डॉट आ गया था, शायद से वो सीमेंट हाउस में था। अब मेरे पास ज़्यादा तो वाल नहीं था, तो यहाँ तो वहाँ पर मैं रुक नहीं सकता था, मेरे को परमानेंट कवर चाहिए था और 6 ही वाल था, तो मैं अपना फालतू में वाल जो है वो ख़राब नहीं करना चाहता था, क्योंकि मेरे को लेना था बुइया, और बुइया लेने के लिए 5-6 वाल ज़रूरी होता है। और इधर वो बंदा तो इधर ही था सीमेंट हाउस में शायद तक, और बाकियों का मेरे को लोकेशन बिल्कुल भी नहीं पता था। तो मैं इधर ही ऊपर में रहना चाहता था, क्योंकि हाइट का एडवांटेज लेना चाहता था मैं, वो बेटर रहता। और इधर मेरे को एल शेप में एक ग्लू वाल जो है वो लगा दिख जाता है रेड वाला, लेकिन वहाँ पर मेरे को कोई बंदा इस टाइम पे नहीं दिख रहा था। तो यहाँ पर मैं उसको यहाँ वहाँ पर कोई बंदा होगा करके मैं यहाँ पर देखने का ट्राई कर रहा था, लेकिन वहाँ पर मेरे को कोई नहीं दिखा। तभी अचानक से मेरे को वहाँ से फायर आना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर मैं स्कोप करके उसको थोड़ा बहुत डैमेज करने का ट्राई करता हूँ, उसको 2 ही शॉट लगता है और फिर नहीं लगता, उसने वाल लगा लिया था। अब मैं चला जाता हूँ बिन उसको रश करने के लिए, क्योंकि उधर एक ही बंदा था और 6 बंदे और बच रहे थे। अभी जोन भी थोड़ा बड़ा था, उतना ज़्यादा बड़ा तो नहीं था लेकिन छोटा ही हो गया था। तो इसको मैं उड़ाने वाला था, तभी मेरे को सीमेंट हाउस से वो बंदा जो है फायर करना स्टार्ट कर दिया और उसने इस वाले बंदे को उड़ा दिया। इस टाइम में मेरे को पता तो नहीं था, लेकिन थोड़ा बहुत शक हो गया था कि ये इसी बंदे को उसने उड़ाया है, सीमेंट हाउस वाले बंदे ने, क्योंकि इधर ही वो फायर मतलब उसका रेड डॉट जो है वह उसका जो रेड डॉट का एंगल होता है ना, वो इधर ही आया था। तो मेरे को पता लग गया था इस वाले बंदे को उसने उड़ा दिया है करके। अब मैं एक नेट करने वाला था, वो उधर ही खड़ा था, लेकिन मेरा नेट जो है वो गया नहीं वहाँ तक। अगर जाता तो फिर शायद से वो बंदा नेट से ही किल हो जाए रहता। अब वो बंदा काफ़ी समझदार था यार, एक नेट मैंने किया तो वो ओपन में नहीं रुका और फ़ौरन जो है घर के अंदर चला गया। अब मैं इधर उसके एम ले रहा था उस पर, लेकिन जो है वो एम जो है वो देता ही नहीं था। तो मैं इधर आ गया, फालतू का रिस्क नहीं लेने वाला था एम लेने में, वन टेप मार देता तो फिर फालतू में मेरा एम लेने का धरा का धरा रह जाता, मतलब किल हो जाए रहता उसका। मैं ऐसी कई बार बंदे जो है मार देते, मेरे को खुद मार चुका है। और इधर एक बंदा जो है आ जाता है, मैंने <laughs> फायर करने का ट्राई किया लेकिन जो है वो मेरा फायर लगा ही नहीं उसको। और इधर मैंने एक लैंड माइन लगा दिया ताकि वो बंदा कोई आए तो इधर वो लैंड माइन से फट जाए करके। तभी वो बंदा इधर ही आ जाता है, लेकिन वो बहुत चालाक था, लैंड माइन चेक करके इधर आया। और एक नीचे वाला बंदा जो है नेट पे नेट किया जा रहा था, इसको तो मैंने उड़ा दिया था, इसको भी एक ही हेड लगा, लेकिन हेड शॉट के साथ मेरे को किल आ गया था। वो नीचे वाला बंदा जो है वो इतना ज़्यादा नेट कर रहा था और उसको शायद इसने मैक्स 7 से उड़ा दिया जो नेट कर रहा था उसको, और नीचे कूद के मैंने इसको उड़ा दिया और इसमें मेरे को 4 किल के साथ बुइया मिल चुका था।
वो बंदा नेट पे नेट ही किया जा रहा था, इधर उधर पे ध्यान नहीं दे रहा था वो। और इसमें मेरे को कम प्लस मिले यार, थोड़ा 5 और प्लस मिलना था, लेकिन कोई बात नहीं, डैमेज कम थे इसलिए कम प्लस मिले। और अगर बात करें हम इस वाले मैच की, तो इसमें मेरा अभी तक तो किल एक ही हुआ था और मेरे को छोड़कर अभी 5 बंदे और बच रहे थे, और जिनमें से किसी का भी मेरे को लोकेशन नहीं पता था। तो मैंने टावर से जो है कूद गया, क्योंकि मेरे को जोन में भी जाना था। तभी मेरे को एक बंदा जो है वो इधर दिख जाता है, लेकिन उसने जो है वो वाल लगा लिया, लेकिन मैंने उसको काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था। तो फिर कई बंदे इधर रश करने चले जाते हैं। आपको ऐसा गलती कभी भी नहीं करना है, जोन ओपन में बनाए आप उस पर रश करने जाओगे, आप उसको मार भी दोगे, लेकिन कोई तीसरा बंदा आकर आपको उड़ा देगा। ऐसी होता है यार सोलो में, सोलो में ऐसी ही होता है। आपको थर्ड पार्टी से हमेशा बचना है। थर्ड पार्टी से बचने का तरीका क्या है, आप फालतू में रश ना करो। जैसे कि उसको थोड़ा सा मैं डैमेज किया, मैं चाहता तो कई बंदे उसको जाकर रश करके उड़ा देते और मार भी देते, या फिर उसको मर भी जाते, उसका मैं नहीं सोच रहा हूँ। लेकिन वो बंदा मेरे को भी मार सकता था, मैं भी उसको मार सकता था। अगर मैं मारता तो कोई और बंदा आकर मेरे को मार जाता, उसको बोलते हैं थर्ड पार्टी करना। तो सोलो में ऐसा बहुत ज़्यादा होता है, आपको थर्ड पार्टी से ही बचना है, तब जाकर आप सोलो में प्लस करा सकते हो, वरना फिर आपका माइनस ही माइनस जाएगा हमेशा। मतलब कभी भी आपका प्लस ही नहीं होगा यार, अगर आप थर्ड पार्टी हो जाते हो तब जाकर। तो यहाँ पर वो लास्ट वाला तो बंदा तो नहीं था, लेकिन <laughs> ये वाला बंदा बोल रहा हूँ, इसको मैं नेड करूँगा सोच के थोड़ा सा मैं पास में आता हूँ, लेकिन वो बंदा जो है वो एक फ्लैश नेट करके इधर चला जाता है, तो उसको लगता नहीं। और यहाँ पर भी मैं नेड करने का सोचता हूँ, तो यहाँ पर एक नेड ट्राई किया मैं, लेकिन वो बंदा इधर आ गया, तो मैंने क्रोनो जला के उसको उड़ा दिया। मेरे पास क्रोनो तो था और उसके पास था, तो मैंने उसको फिर VSS से ही जाकर उड़ा दिया, क्योंकि मेरा शॉर्ट गन जो है रीलोड पे आ गया था। अब यहाँ पर एक लास्ट वाला बंदा और बच रहा था, उसका लोकेशन तो मेरे को पता तो नहीं था कि वो कहाँ पर है करके, लेकिन मेरे को लग रहा था कि वो बंदा उधर क्लॉक टावर के पास, मतलब उधर ही होगा करके, क्योंकि उधर जोन बना था, इधर तो ओपन एरिया था, इधर तो होता तो दिख जाता। तो फिर उधर मैं बढ़ना स्टार्ट कर दिया वाल लगा लगा के। आप हमेशा डैमेज पड़ने का वेट मत करो, जो वाल है तो फिर लगा ही लो, क्योंकि बंदे वेट करते हैं आपके ओपन में आने का। कई बंदे डैमेज पड़ना मतलब डैमेज देने का दूसरे बंदों का डैमेज देने का वेट करते हैं, फिर जाकर वाल लगाते हैं। अब ये बंदा जो है मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, शायद ये बंदा जो है SVD चला रहा था या फिर और कोई दूसरा गन चला रहा था, लेकिन बहुत ज़्यादा वो गन जो है वो मेरे को डैमेज दे रहा था। अब इधर वो नीचे आ गया था, यहाँ पर मैंने उसको काफ़ी डैमेज दे दिया था। तो यहाँ पर मैं नेट करूँगा सोच के थोड़ा सा मैं नज़दीक आता हूँ और एक नेट जो है कुक करता हूँ, लेकिन वो बंदा जो है उधर से हट जाता है और इधर आ जाता है।
अब ये बंदा मेरे पे डायरेक्ट रस मार रहा था और इधर शायद इसने <laughs> बहुत ज़्यादा नेट थे इसके पास, तो नेट का बारिश कर दिया मेरे पे, लेकिन कोई मतलब का नहीं था, वो बिना कुक किए किया। और इधर मैंने एक नेट जो है और ट्राई किया, लेकिन वो बंदा मेरे पे उतने में रस मार देता है। तो इसने, इसके पास क्रोनो था, फिर भी इसके क्रोनो में मैं घुस के इसको उड़ा दिया, क्योंकि मेरे पास M10 था और M10 जो है वो शॉर्ट रेंज में काफ़ी अच्छा चलता है। और इसके पास भी मैक्स 7 था, वो मेरे को आधा HP खा लिया था उसका, मतलब मेरा आधा HP उसने खा लिया था, लेकिन फिर भी मैंने उसको उड़ा ही दिया। और इसमें भी मेरे को पूरा प्लस नहीं मिला, 22 ही प्लस मिले, जबकि 4 और प्लस मिलना था मेरे को। तो फिर ऐसे ही होता है, किल नहीं रहता तो पूरा प्लस नहीं मिलता है।
Handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my business is humongous. You would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that. Yeah, I'm all.